दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप PlayStore से इंस्टाग्राम को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जब भी इंस्टॉल वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक नीचे शो होता है इंस्टाग्राम is pending. तो यहाँ पर इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर आप जब भी इंस्टाग्राम या किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो यहाँ पर वो इंस्टॉल नहीं होती और यहाँ पर लोडिंग दिखाता है और नीचे पेंडिंग दिखाई देता है। तो इस प्रॉब्लम को आपको ठीक करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों आपको आना है बैक। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है अपने मोबाइल का जो सेटिंग है उसको ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है ऐप मैनेजमेंट पर। ऐप मैनेजमेंट पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर सर्च करना है आपका जो भी गूगल PlayStore है उसको। तो यहाँ पर आपको गूगल PlayStore को सर्विस को ओके करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टोरेज पर जाना है और इसका आपको क्लियर डाटा कर देना है। तो क्लियर डाटा करने के बाद यहाँ पर आपको जाना है बैक। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है परमिशन वाले ऑप्शन पर। परमिशन वाले ऑप्शन पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो भी लोकेशन वाली परमिशन है उसको आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वापस से अपने मोबाइल का जो PlayStore है उसको ओपन करना है। PlayStore ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं वापस ही पेंडिंग दिखाई देता है। तो यहाँ पर आपको बैक आना है और यहाँ पर आपको राइट साइड में आपका जो भी प्रोफाइल पिक्चर है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे का सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे सेकंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क प्रीफरेंस, तो उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप डाउनलोड प्रीफरेंस, तो उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ओवर एनी नेटवर्क पर टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे डन कर देना है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से इंस्टाग्राम को सर्च करना है और यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट करना है। तो आप जैसे ही दोस्तों आप वेट करेंगे तो आपका इंस्टाग्राम है यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट करना है, क्योंकि यहाँ पर अगर आपका नहीं होता जल्दी तो आपको इसको कैंसिल करना है, उसके बाद वापस से इसको डाउनलोड करने की ट्राई करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वापस से पेंडिंग दिख रहा है। उसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका इंस्टाग्राम ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।